Settings आपको बड़े ध्यान से देखनी है, जिसकी भी गाड़ी दब रही है, लो आरपीएम पर दिक्कत कर रही है, ब्रेकर पर बंद हो जाती है या फिर पिकअप नहीं आ रहा है प्रॉपर और झटके महसूस हो रहे हैं, तो इन सभी में ये जो Settings है बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करेगी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का ये जो वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जिनकी शिकायत हमेशा से रहती है कि cng लगवाने के बाद हमारी गाड़ी बहुत ज़्यादा दब रही है, एसी पर बहुत ज़्यादा पिकअप नहीं आ रहा है, ब्रेकर पर दिक्कत करती है, jeark आता है, थोड़ा थोड़ा झटका लेती है बीच बीच में। तो 10 में से 8 क्वेश्चंस ऐसे ही होते थे कि cng लगवाने के बाद हमारे को ये दिक्कतें आ रही हैं। मोटा मोटा जो दिक्कतें आती हैं cng लगाने के बाद वो आती हैं jeark की, लो पिकअप की, लो आरपीएम पर ज़्यादा पिकअप का ना फील होना, ये दिक्कतें आती हैं। इसका मैं सॉल्यूशन आपको बता रहा हूं जो कि आप खुद से यानी कि अपने घर बैठे ठीक कर सकते हैं अपनी गाड़ी को। जी हाँ, इतनी ज्यादा आसान Settings हैं कि जैसे कि एक घर का बल्ब बदलने के बराबर। तो ये Settings मैं आपको बता रहा हूं एडवांसर की, जो कि स्टैटिक एडवांसर है। रही बात dynamic advancer की, तो उसको आप किसी भी तरीके से ऐसे मैनुअली ट्यून नहीं कर सकते, उसके लिए लैपटॉप या सिस्टम लगाने की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर बेस्ड होता है। एडवांसर लगाया जाता है गाड़ी के पिकअप को इम्प्रूव करने के लिए, माइलेज थोड़ा सा इम्प्रूव करने के लिए। Settings आपको बड़े ध्यान से देखनी है, जिसकी भी गाड़ी दब रही है, लो आरपीएम पर दिक्कत कर रही है, ब्रेकर पर बंद हो जाती है या फिर पिकअप नहीं आ रहा है प्रॉपर और झटके महसूस हो रहे हैं, तो इन सभी में ये जो Settings है बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करेगी, बशर्ते आपकी गाड़ी में स्पार्क प्लग का कोई इशू ना हो, एयर फिल्टर प्रॉपर तरीके से क्लीन हो, गाड़ी अच्छे तरीके से ट्यून हो। ट्यून से मेरा मतलब है लैपटॉप से जो ट्यूनिंग होती है वो अच्छे तरीके से हो, इंस्टॉलेशन में किसी प्रकार की और दूसरी कमी ना हो, क्योंकि झटके लेना, jeark महसूस होना, गाड़ी में पिकअप की कमी होना, इसके अन्य कारण भी हो सकते हैं। पर एक ये जो मैं कारण बता रहा हूँ ये सबसे ज्यादा मेजर कारण होता है जिसके कारण गाड़ी दबती है एसी पर या फिर cng पर मजा नहीं आता चलाने में। तो आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको दिखाता हूं एडवांसर को कैसे ट्यून करना है। तो चलिए चलते हैं गाड़ी के बोनेट की तरफ। और इससे पहले मैं कहना चाहूंगा कि अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की इंफॉर्मेशनल वीडियो आपको कहीं और देखने को शायद ना मिले।
तो दोस्तों हमने बोनट खोल लिया है। अब मैं बताता हूँ आपको कैसे Settings करनी है और किस चीज़ की सेटिंग करनी है। तो दोस्तों ये अपना लगा है advancer, जिसको हम टाइमिंग advancer, advancer CKP और स्टैटिक advancer भी बोल देते हैं। ये advancer आपकी गाड़ी के इंजन को यानी कि गाड़ी के पिकअप को बूस्ट करने का, इम्प्रूव करने का काम करता है, जो कि क्रैंक सेंसर बेस्ड होता है, यानी कि क्रैंक की सेंसिंग को चेक करता है, उसी के सेंसर पे काम करता है ये। क्रैंक की सेंसिंग यानी कि कितने डिग्री पर क्रैंक होगी कि ब्लास्ट होना चाहिए, इसको मैं प्रॉपर पहले भी आपको समझा चुका हूँ। तो इसकी Settings मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से करनी है ताकि ये jeark और ये पिकअप की जो प्रॉब्लम आती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो फ़िलहाल के लिए आपको क्या करना है, आपका ये जो advancer है उसको ढूंढना है। ये इस तरीके से कहीं ना कहीं लगा हुआ होगा, यानी कि टैग होके रखा होगा। मैं इसको प्रॉपर निकाल लेता हूँ आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, ताकि आपको अच्छे से समझा सकूँ। आपको सिंपली ये रबड़ को नीचे करना है इस तरीके से, और चाहें तो आप तार ना भी हटाएं। ये जो वायर्स लगी हुई हैं, ये जो प्लग लगा हुआ है, इसको हटाने की भी ज़रूरत नहीं है, बट आपको समझाने के लिए निकाल देता हूँ। तो ये आ गया अपना मोटोज़ेन का advancer. तो दोस्तों फ़िलहाल मैंने दोनों स्विच इसके ऑफ कर दिए हैं ये वाले। मैं आपको बताता हूँ, अगर नई गाड़ी में आपका ये advancer लगा हुआ है, नई गाड़ी में दिक्कत आ रही है, तो आपको क्या करना है कि किसी चाबी से या किसी भी पॉइंट से आप टेस्टर से इसके पहले स्विच को ऑन कर दीजिएगा, इस वाले को जिस पे नंबर एक लिखा हुआ है। इस स्विच को ऑन करने के बाद आपको प्रीसेट जो है इसको कुछ भी ट्यून नहीं करना है, इसकी पोजीशन जो होनी चाहिए इतनी होनी चाहिए। मैं आपको ठीक से दिखा देता हूँ, एक्चुअली अब आपको सही से दिखाई दे रहा होगा। इसकी जो ट्यूनिंग की पोजीशन है बीच से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, मतलब 55% के आसपास ये ओपन होना चाहिए, ठीक है। इसको इतना ही छोड़ दें, इसका पहला स्विच ऑन करें और गाड़ी चलाएं 5 से 10 किलोमीटर। अगर आपकी गाड़ी में अभी भी ये इश्यूज आ रहे हैं, यानी कि jeark वगैरह आ रहा है, पहली बात तो jeark और जो लो आरपीएम पर लो पिकअप है वो सब ख़त्म हो जाएगा। बट अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रही है और आपको झटकों की समस्या है या जो आपकी जो लो पिकअप की जो इश्यूज़ हैं वो बने हुए हैं, तो आपको क्या करना है, अपने advancer की पहली पिन को ऑफ करके दूसरे स्विच को इसको ऑन कर देने का है, जो नंबर 2 पे है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ पोजीशन क्या रहेगी। तो इस पोजीशन में आपके स्विच को एक को ऑफ रखना है और एक को ऑन करना है। इस ऑन ऑफ का मतलब क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसका मतलब है कि ये 9 डिग्री पर सेट हो गया है, यानी कि क्रैंक शाफ्ट की जो पोजीशन होगी उसमें 9 डिग्री पहले ही ब्लास्ट हो जाएगा और जिससे जो है इंजन को पावर मिल जाएगा, यानी कि पिस्टन नीचे की ओर चला जाएगा।
तो 90 परसेंट इश्यूज आपके ये सॉल्व हो जाएंगे इस तरीके से पिन को सेट करने में। बट आपकी गाड़ी, अब मैं दूसरी कंडीशन समझा रहा हूँ कि अगर आपकी गाड़ी थोड़ी पुरानी हो गई है और गाड़ी में jeark की समस्या है और लो पिकअप की दिक्कत आ रही है और आपने सभी चीज़ें दिखा ली, स्पार्क प्लग आपने चेंज करा लिए, एयर फिल्टर बिल्कुल प्रॉपर है, cng का इंस्टॉलेशन, cng की ट्यूनिंग बाकी सभी तरीके से प्रॉपर है, उसके बाद भी समस्या बनी हुई है, तो आपको दोनों स्विचेस को ऑन कर देना है। दोनों स्विचेस को ऑन करें और 10 से 15 किलोमीटर गाड़ी ड्राइव करें, आपकी जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी बिल्कुल। जो jeark की और लो पिकअप की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद आपको कोई भी ऐसी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। आप गाड़ी को थोड़ा सा चलाएं, अगर 5-7 किलोमीटर में भी आपको झटके महसूस होते हैं, गाड़ी को 4-5 बार बंद करें, यानी कि गाड़ी के जो इग्निशन है मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपने चाबी लगानी है और गाड़ी का सिर्फ इग्निशन ऑन करना है, स्टार्ट नहीं करनी है। तो जब ऐसे करेंगे तो 4-5 बार आपको बंद करके और चालू करके 4 बार ऐसा कर देने का, और पांचवी बार में चाबी निकाल के दोबारा लगाएंगे तब स्टार्ट करेंगे, और उसके बाद 5 से 7 किलोमीटर गाड़ी को अपने को ड्राइव करना। तो दोस्तों एक सेकंड ऑप्शन भी मैं आपको बता रहा हूँ। सेकंड Settings ऐसे होगी जो कि पुरानी कार के लिए ही होगी। पुरानी गाड़ियों के लिए अगर आपने दोनों स्विचेस ऑन कर दिए हैं, पिकअप काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगा, जितना गाड़ी के लिए चाहिए, जितना आपको रिक्वायर्ड है उतना इंप्रूव हो जाएगा। बट उसमें भी अगर थोड़ी बहुत कमी आपको लगती है तो ये जो प्रीसेट आप देख रहे हैं इसको थोड़ा सा इस पोजीशन में ट्यून कर देना है थोड़ा सा। जो प्रीवियस पोजीशन थी वो 55% थी और ये 60 टू 65% के आसपास ये पोजीशन है। आपको थोड़ा सा यानी कि 5 से 10% इसको ट्यून कर देना है और उसके बाद इसको लगा करके गाड़ी ड्राइव करनी है। जो भी थोड़ी बहुत कसर रह गई होगी वो इससे, इसको ट्यून करने से पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी, यानी कि आपकी गाड़ी पे पिकअप भी बढ़िया आ जाएगा, माइलेज भी इंप्रूव होगा थोड़ा सा, और इसी के साथ साथ जो jeark और झटकों की जो समस्या आ रही थी वो भी दूर हो जाएगी। रही बात नई गाड़ियों के लिए, तो नई के लिए जो मैंने दो Settings बताई हैं, पहले स्विच और दूसरे स्विच की, उसी को आप परफॉर्म करके देखें, आपकी गाड़ी में जो दिक्कत आ रही थी वो सॉल्व हो जाएगी। इस प्रीसेट को नई गाड़ियों के केस में, यानी कि 5000, 10,000, 15,000 किलोमीटर के बाद जिन्होंने अभी हाल फिलहाल में ही cng इंस्टॉलेशन कराया है, उसमें प्रीसेट को नहीं छेड़ना है।
तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन इसलिए मैं आपको देता हूँ ताकि आप अपनी जो ट्यूनिंग है, जो माइनर ट्यूनिंग्स हैं, जिसकी वजह से आपको लो पिकअप का सामना करना पड़ता है, काफ़ी टाइम परेशान होना पड़ता है लोगों को, पहले गियर में गाड़ी बंद हो जाती है, ब्रेकर पर गाड़ी बंद हो जाती है और मज़ा नहीं आता चलाने में, एसी पर गाड़ी बहुत ज़्यादा दबती है, तो ऐसे में ये समस्या आप खुद ही ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी cng इंस्टॉलर पर बार-बार जाने की आवश्यकता नहीं है। cng इंस्टॉलर पर जाने की आवश्यकता तब होती है जब ये Settings करने के बाद भी आपकी गाड़ी की समस्या जस की तस बनी हुई है, यानी कि ऐसे ही बनी हुई है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आपकी गाड़ी की जो प्रॉब्लम है वो इससे सॉल्व हो जाती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिएगा।
और इसी के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।